हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का स्पर्श PSC Education Center के ऑनलाइन क्लासेस में। आज की क्लास में हम आज भारतीय दर्शन को पढ़ने वाले हैं। दर्शन का विकास किस प्रकार से भारतीय इतिहास में हुआ ये हम लोग देखने वाले हैं। देखिए, 75 मार्क्स का दर्शन है ना, फिलोसफी पार्ट, वो आपके मेंस के सिलेबस में है। मैं आज उतनी जो है पूरी व्याख्या नहीं करने वाला हूं। आज हम लोग केवल इतना ही पढ़ेंगे जो हमारे प्री में जो है काम आएगा। ठीक है, दर्शन क्या है इस बात पर हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे, फिर हम थोड़े बहुत फैक्ट कलेक्ट करेंगे जो हमारे प्री के काम है, क्योंकि अभी हम भारतीय इतिहास पढ़ रहे हैं, यहाँ दर्शन का जितना महत्व है हम उतनी ही चर्चा करेंगे। और आप सभी को पता है कि फाइव क्वेश्चंस जो है कहाँ से आते हैं, पांच प्रश्न जो है इसी पोर्शन से आते हैं इंडियन हिस्ट्री में। ठीक है, टोटल अगर 10 से 12 प्रश्न आना है तो उसमें से पांच क्वेश्चन जो है इन्हीं में से आता है, जो मैं उत्तर वैदिक काल से आपको पढ़ाते चला आ रहा हूं, क्या जैन, बौद्ध और इत्यादि सारी चीजें। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, बात छोटी सी है लेकिन इसका विस्तार बाद में पढ़ेंगे, आज केवल हम न्यू रख रहे हैं। तो समझते हैं कि इसको, दर्शन को। तो भारतीय दर्शन, दर्शन जिसको इंग्लिश में कहते हैं क्या, फिलोसफी कहते हैं ना। अब कह तो देते हैं फिलोसफी, बट ये जो फिलोसफी है और ये दर्शन है, इन दोनों ही शब्दों में बहुत ज्यादा क्या है, अंतर है। दर्शन और फिलोसफी में बहुत ज्यादा अंतर है। हमें इस बात को पहले समझना है, फिर हम दर्शन की व्याख्या करेंगे। तो समझते हैं क्या, देखिए फिलोसफी जो है ये दो शब्दों से मिलकर बना है, फिलोस और सोफिया। फिलोस और सोफिया, जिसका मतलब होता है क्या, ज्ञान के प्रति प्रेम या अनुराग, या हम कहते हैं क्या, love for the knowledge, love for the knowledge. अब देखो, समझना इस बात को, यहां पर जो वेस्टर्न फिलोसफी है, यहां पर जो है ज्ञान के प्रति प्रेम को या अनुराग को ही क्या कह दिया गया है, उसे ही फिलोसफी कहा गया है। फिलोसोफिया का ये मतलब, फिलोस और सोफिया का ये अर्थ जो है वहां पर निकलता है। यहां पर जो कोई भी अनुमान ये लगाते हैं या अनुमान से ये जो विचार करते हैं, अनुमान से जो भी विचार करते हैं, ये सारे विचारकों को जो है, विचारकों को जो है क्या कहा गया, यहां पर फिलोसोफर कहा गया। ठीक है, जो अनुमान लगाते हैं। और वैसे तो इस परिभाषा को देखोगे कि ज्ञान के प्रति प्रेम जिसको भी है वो फिलोसोफर है, तो वैसे तो आप सभी फिलोसोफर हो गए, है ना, ज्ञान के प्रति प्रेम तो है ही। खैर, CG-PSC Crack करने के लिए आपका मुख्य प्रेम आ, क्या है, आर्थिक स्थायित्व की ओर है, पैसे की ओर है, लेकिन उससे पहले ज्ञान तो जरूरी है।
तो अब हम सभी तो फिलोसोफर नहीं कहला जाएंगे। इसका अर्थ जो है भारतीय दर्शन में थोड़ी भिन्न है, थोड़ा सा यहां पर डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है कि यहां पर ज्ञान के प्रति अनुराग को फिलोसफी कह रहे हैं, यहां पर जो विचार है, जो अनुमान है, जिससे विचार किया जा रहा है, उसको फिलोसफी का जो है हिस्सा बताया जा रहा है। भारतीय दर्शन थोड़ी सी भिन्न है। यहां यह जो दर्शन है, दर्शन जो है, दर्शन शब्द का निस्पंदन दृश्य धातु से हुआ है। दर्शन शब्द का निस्पंदन किससे हुआ है? दृश्य धातु से हुआ है, दृश्य से बना है दर्शन। और ये जो दर्शन है इसमें अनुमान को या विचार को स्थान न दे करके बतलाया गया है कि जो प्रत्यक्ष है, जो प्रत्यक्ष है, जिसका साक्षात्कार किया गया है, तो जिसका साक्षात्कार किया गया है उसकी अनुभूति ली गई है, उस अनुभव को ही जब कोई व्यक्त करता है वो दर्शन। प्रत्यक्ष रूप से देखा गया, अनुमान नहीं लगा रहे हैं, प्रत्यक्ष है ये, साक्षात्कार किया गया है, अपना अनुभव क्या करते हैं ये, विचार नहीं, अपना अनुभव बतलाते हैं। कौन? यहां इस दर्शन में। कैसे अनुभव, कैसे साक्षात्कार, अब उस साक्षात साक्षात्कार को समझना, किसका अनुभव करते हैं ये? तो जो चीजें संसार से परे हैं, जो चीजें संसार में हमें सीधे तौर पर नहीं दिखलाई पड़ती हैं, संसार के परे की चीजें, या कहना चाहिए जिन्हें हम अपने इंद्रियों से महसूस ना कर सकें, अर्थात इंद्रियातीत चीजें, इंद्रियातीत चीजों का अनुभव लेना, इनकी अनुभूति करना, इंद्रियातीत चीजों की अनुभूति करना, उनका साक्षात्कार करना, इसके पश्चात जो ज्ञान की प्राप्ति होती है उसे जो है दर्शन की श्रेणी में रखा जाता है। केवल ज्ञान के लिए, आ, कोई विचार के लिए अगर आपको प्रेम है उसको दर्शन नहीं कहेंगे। किसे कहेंगे? इंद्रियातीत अगर आप किसी बात को क्या करते हैं, उसकी व्याख्या करते हैं, उसका साक्षात्कार करते हैं, अनुभव करते हैं, और ये ऐसे ही नहीं होता। इंद्रियातीत चीजों के दर्शन के लिए क्या करना होगा? उसके लिए करनी होती है क्या? साधना। एक और शब्द जो जुड़ता है भारतीय दर्शन में, जो भिन्न करता है हमें किससे? फिलोसफी से। कैसे? यहां पर बात की जाती है साधनों की, साधन पर विचारों की, और यहां साधन नहीं वरन किसको बा, किसकी बात की जाती है? साधना की। साधना से प्राप्त होता है क्या? इंद्रियातीत का साक्षात्कार। जो चीजें इंद्रियातीत हैं उनकी भी साक्षात करो। तो साधना के तीन चरण वैसे बताए गए हैं। क्या होता है? श्रवण, मनन और फिर श्रवण, मनन और निधिध्यासन। इसके माध्यम से जो है, इन तीन चरणों के माध्यम से जो है दर्शन होते हैं। और इस दर्शन में किस चीज का दर्शन करना है, क्यों दर्शन करना है, यह महत्वपूर्ण है। तो भारतीय दर्शन में क्यों दर्शन, इसका भी जो है जो उत्तर दिया गया वह भी यहां फिलोसफी से भिन्न है।
वेस्टर्न फिलोसोफर जो है भारतीय दर्शन को जो है बहुत ज्यादा सैडिस्ट बताते हैं, ठीक है। क्यों ये दुखमय है, ऐसा वाली बात क्यों है? तो भारतीय दर्शन के मूल में क्या है कि यह जो संसार है वह दुखमय है। कैसा है संसार? दुखमय है, है ना। गौतम बुद्ध ने कहा था सब्बम दुखम, है ना, हमने बौद्ध मत पढ़ लिया है, वहां पर जो सब्बम दुखम वाली बात है, इस बात को जो है बताया गया है क्या कि संसार दुखमय है और इसलिए सुख कब मिलेगा? सुख मिलेगा जीवन मृत्यु के चक्र से मुक्त होने पर, अर्थात मोक्ष की प्राप्ति पर। देखो संसार क्या है? संसार दुखमय है। आप जो कुछ भी कर्म कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, जैसा भी हो, अंत में कुछ ना कुछ प्रकार से दुख मिलता रहेगा। और दुख मिलना कब बंद होगा? जब आप क्या करेंगे, जब जन्म ही ना हो। तो जन्म ही ना हो इसके लिए क्या जरूरी है? तो मृत्यु इस प्रकार की हो कि दूसरा कोई जन्म ना हो। ऐसा कैसे संभव है? तो ऐसा कुछ कर्म करें। ऐसी ही कुछ बातें जैन मत और बौद्ध मत में मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं। यदि आप नहीं देखे हो तो वो वीडियो पहले देख लो, है ना, तब ये चीजें समझ में आएंगी। तो संसार दुखमय है, तो इस दुख से कैसे हटना है, तो उसके केंद्र में कौन है? मोक्ष। जबकि यहां पर इस प्रकार की कोई बातें नहीं है, यहां पर साधारण जो बातें हैं उस पर विचार किया गया है। जीवन ऐसा है, मुख्य रूप से यह दर्शन जो है समाज पर आधारित है और यह समाज से परे, संसार से परे चीजों पर आधारित है, ठीक है। और बहुत ज्यादा डिफरेंस हम लोग मेंस वाली क्लास में करेंगे, फिलहाल के लिए इतना जान लीजिए, ये मोक्ष जो है इसके केंद्र में है। अब इस मोक्ष तक पहुंचने के अलग-अलग रास्ते हो सकते हैं। भाई यहां पर क्या है, हमें इस जीवन मृत्यु के चक्र से मुक्त होना है, कर्म ऐसे करना है, सत्कर्म करना है, शुद्ध कर्म करना है कि हमें क्या प्राप्त हो, मोक्ष प्राप्त हो। मोक्ष अर्थात जीवन मृत्यु के चक्र से हमको मुक्त होना है, तभी हम संसार के दुखों से हट पाएंगे। मोक्ष तक जाने के लिए अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग प्रकार के रास्ते अपनाए। किसी ने वेद को माना, किसी ने वेद को नहीं माना, कोई ईश्वर को मानता है, कोई नहीं मानता है, कोई योग को बताता है, कोई shankhya दर्शन बताता है, कोई mimansha बताता है, कोई upnishad को महत्वपूर्ण बताता है। ऐसे बहुत सारे रास्ते हुए। इन्हीं रास्तों में से हम देखने वाले हैं आज कुछ विशेष दर्शनों को और उस दर्शन की व्याख्या को। ध्यान रहे, हम लोग उसके संपूर्ण जो है पूरे सिद्धांतों की व्याख्या नहीं करेंगे, हम देखेंगे कौन-कौन से रास्ते हैं। आज मैं आपको खाली इस केंद्र तक पहुंचने के रास्तों के बारे में बताऊंगा और उस रास्ते में क्या-क्या सिद्धांत उन्होंने दिए ये मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है बात। आज हम लोग थोड़ा शॉर्ट में पढ़ेंगे। अब देखो यहां पर ऐसा आपको कभी किसी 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 समय लगेगा कि मैं आपको फैक्ट रटवाने की कोशिश कर रहा हूं, तो जी हां, आज आपको कुछ बातें याद रखनी होंगी। जब हम मेंस की क्लास में दर्शन शास्त्र पढ़ेंगे वहां पर बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा चीजें जो है क्लियर होंगी, और वैसे भी वो तभी समझ में आएगा जब आज का ये लेक्चर देख लो, तो बहुत महत्वपूर्ण है। अच्छा, मोक्ष तक पहुंचने के ना रास्ते बहुत है, लेकिन देखो जैसे एक कोई अगर मैं अंक ले लेता हूं चार, रास्ते भिन्न भिन्न हो सकते हैं ना, चार उत्तर लाने के लिए अलग अलग तरीके से होते हैं। या जैसे मैं टू प्लस टू बोलूं तो भी फोर आएगा, थ्री प्लस वन बोलूं तो भी फोर आएगा, एट डिवाइडेड बाय टू बोलूं तो भी फोर आएगा, अगर मैं टू इंटू टू बोलता हूं तो भी फोर आएगा, हर तरीके से फोर आ रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं। मतलब आप कुछ भी कर लो, है ना, गणित वाले समझ लो बात को कि आप कुछ भी कर लो, आपको अंत में चार उत्तर लाना है। कभी कभी कुछ गलती होती है, जैसे अगर मैं कह दूं क्या अंडर रूट सिक्सटीन, अब यहां पर यदि मैं आयोटा का कॉन्सेप्ट लगा दूं तो इसके दो पॉसिबल आंसर्स हो सकते हैं, या तो प्लस फोर या तो माइनस फोर। और हुआ भी यही, हुआ भी कुछ ऐसा ही। प्रॉब्लम कहां पर आई कि ये जो सिद्धांत है, ये जो दर्शन की बातें हैं, जो उत्तर वैदिक काल में ज्ञान मार्ग में चलने की बात कही गई, ज्ञान मार्ग upnishad के काल की बात बता रहा हूं मैं, जो कि भारतीय दर्शन का स्रोत है, मूल है, तो उस समय अलग-अलग रास्तों से आप सत्कर्म करते हुए मोक्ष तक पहुंच सकते हैं, ये बात तो साबित हो गई। और बहुत सारे मार्ग बने, बौद्ध, जैन, चार्वाक, shankhya दर्शन, योग दर्शन वगैरह वगैरह सब, भागवत संप्रदाय, बहुत सारी चीजें बनी। लेकिन कुछ जगह बात ऐसी आ गई, रास्ते जो हैं कभी-कभी गलत जगहों पर भी ले गए, जिसे मैं कहता हूं बार-बार क्या, कर्मकांड। कर्मकांड आडंबर की ओर जब लोग बढ़ गए, वो गड़बड़ हुआ। भाई सबको तो अच्छी ये सारी बातें, ये साधना, ये सारा चीज नहीं हो सकता, सबके सब मोक्ष के लिए नहीं जा सकते साधना करने। तो लोगों ने क्या किया, लोगों ने उन लोगों को फॉलो करना चालू किया जो साधना करते थे। तो साधना करने वाले लोग जिस तरीके से समझाए या उनके शिष्य जिस तरीके से समझाए, समाज में उतना कर्मकांड या आडंबर भी बढ़ गया। क्लियर है बात? तो ऐसा ही होता है कई बार प्लस फोर की ओर, और यदि आयोटा कॉन्सेप्ट लग जाए इसमें तो रूट सिक्सटीन का आंसर जो है माइनस फोर भी आ जाता है, निगेटिव की ओर भी चले जाते हैं। तो हमें जो निगेटिव की ओर गए थे उस पर हमने बहुत डिस्कशन किया है। उत्तर वैदिक काल में सामाजिक जो बुराइयां थी उस पर हमने खूब डिस्कशन किया है। हमें अभी क्या करना है, हमें अभी भारतीय दर्शन को समझना है। तो फिलोसफी और दर्शन का अंतर आपको समझ में आ गया होगा। यहां मोक्ष की ओर आगे बढ़ना है। तो अब देखते हैं ये दर्शन क्यों और क्या, ये वाली बात। क्यों दर्शन की ओर हम आगे बढ़े, क्यों दर्शन की ओर आगे बढ़े, उसका कारण यही है। क्या कारण है भाई? क्योंकि ये समझ में आने लगा कि ये संसार क्या है, दुखमय है, सबम दुखम। और दुख से मुक्ति कैसे मिल सकती है? जीवन मृत्यु के चक्र से मुक्त होकर। जीवन मृत्यु के चक्र से मुक्त होना मतलब क्या? मोक्ष प्राप्ति। तो क्यों दर्शन के मार्ग पर आगे बढ़े? मोक्ष प्राप्ति के लिए। किससे, किसके लिए? मोक्ष प्राप्ति के लिए। और इससे उनको क्या मिला? क्या मिला? तो यहां उनको अंतिम सत्य की प्राप्ति हुई, परम सत्य की प्राप्ति हुई। जितने भी संसार के ज्ञान हैं, सुख हैं, दुविधाएं हैं, जो भी समस्या है या उसका निवारण है, इन सब का जो सत्य ज्ञान है वो प्राप्त हुआ इस दर्शन के सहारे।
सब प्राप्त हुआ। गौतम बुद्ध और महावीर जैन को पढ़ते पढ़ते हमने देखा था अंतिम सत्य क्या है, इस बारे में हमने चर्चा की थी। जब हम लोग पढ़ते थे, पढ़े हैं क्या स्यादवाद, जब हम पढ़ते हैं क्या मध्यम मार्ग, जब इसके मूल को आप समझेंगे तो समझ में आएगा आज भी संसार में जो है यही सारे रूल्स लागू है, है ना। एक और कैसे कैसे इनको इस ज्ञान की प्राप्ति हुई, तो इसकी ज्ञान की, ये ज्ञान की प्राप्ति इनको ही अंतर्मन से। कैसे हुई? अंतर्मन से। देखो नॉर्मली साधारण मनुष्य जो है इसको उल्टा देखता है। कैसे उल्टा देखता है? दर्शन, दर्शन जिसको हम लोग बोलते थे कि देखना, दर्शन देखना के में इमेजिन कर लो तो क्या होगा, कैसे देखेंगे? आंख से देखेंगे। क्या देखेंगे? जो अच्छा लगेगा वो देख लेंगे। क्यों देखेंगे? अच्छा लगता है, सुख मिलता है, इसलिए देख लेंगे। ऐसे ही मनुष्य का जीवन चल रहा होता है। जब मैं दर्शन की ओर आगे बढ़ता हूं तो कैसे देखना है? तब अंतर्मन से देखना है। तब आपको अंतर्मन से देखना है। जो नजर के सामने आ गया, आंख में जो दिख गया वही देखना है। ऐसी बात नहीं, जो आंखों में नहीं है वह भी देख सकते हैं। अभी ये कोरोना काल के दौरान एक फोटोग्राफ जो है दोबारा से जो है इसमें व्हाट्सएप ग्रुप और ये सारे सोशल मीडिया में ज्यादा आया था। वैसे तो बहुत पुरानी बात है वो, लेकिन अभी फिर से उसका चलन बढ़ा था। जो मीडिया है उसके लिए जो है ये बात आई थी, कैसे कैसी हरकतें ये कर रहे हैं। साउथ अफ्रीका का वो सीन जिसमें एक छोटी सी बच्ची थी, वो बच्ची जो है कैंप की ओर आगे बढ़ रही थी, जैसे तैसे यदि वो कैंप तक पहुंच जाए, भूखमरी छाया हुआ था वहां, बच्ची मर जाती और वो कैंप तक पहुंच जाएगी तो जिंदा बच जाएगी शायद, उसको यह समझ थी। वो धीरे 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 चल नहीं पा रही थी, वो रेंगते हुए जा रही थी, घिसटते हुए आगे बढ़ रही थी। और एक गिद्ध था वहां जो शायद ये ये वेट कर रहा था कि कब वो बच्ची मर जाए तो गिद्ध का पेट भर जाए। इस सीन को एक फोटोग्राफर ने क्या किया, ये तस्वीर खींची और उसे उसने सोशल मीडिया में डाला था, बहुत पहले डाला था। तो उस पर एक कमेंट आया कि तस्वीर में दो गिद्ध हैं, तस्वीर में दो गिद्ध हैं। आप सभी इस फोटोग्राफ से शायद परिचित होंगे, नहीं होंगे तो देखेंगे आपको मिल जाएगा। कुछ समय बाद में वो फोटोग्राफर ने क्या किया, या तो उसकी मृत्यु हो गई डिप्रेशन के कारण, या उसने सुसाइड कर लिया था, ऐसा कुछ सीन था। मतलब वो गिद्ध वेट कर रहा था उस बच्ची के मर जाने का ताकि उसका पेट भरे, और ये फोटोग्राफर को ऐसा संबोधित किया गया कि ये ऐसे जो दुखमय, जो विभत्स जो दृश्य है उसको तस्वीर खींचा वाहवाही पाने के लिए, पुरस्कार पाने के लिए, और उसको पुरस्कार मिला भी था, उसको पुरस्कार मिला भी था। लेकिन मानवता क्या थी? देखो दृश्य तो केवल उतना ही था, लेकिन अंतर्मन से जिसने देखा, जिसने बोला कि दो गिद्ध हैं वहां, वो दूसरे गिद्ध को उसने पहचाना। कैसे? कि अगर वो चाहता तो वो फोटो ना खींचकर उस बच्ची को क्या है, कितने भी हड़बड़ी में हो रहा था, वो बच्ची को वो पहले पहुंचाता जहां उस बच्ची की सही देखभाल हो सकती, वहां उसको पहचाना उसका कर्तव्य था। लेकिन नहीं, उसको उस बच्ची में केवल एक सीनरी दिखाई दिया कि मैं इससे पैसे कमा सकता हूं, पुरस्कार कमा सकता हूं, पुरस्कार प्राप्त कर सकता हूं।
जो दिखता है केवल उसको ना देख करके उसके पीछे की चीजों को भी देखना। यह कब होता है? अंतर्मन से होता है। तो वो अंतर्मन से देखना है, और तब अंतर्मन से क्या देख पाते हैं हम? अंतिम सत्य को देख पाते हैं। हो सकता है कुछ और भी सत्य हो, ये तो वो बात थी जो उसने लिखा। अंतिम सत्य तक पहुंचना है, और क्यों पहुंचना है? ताकि आपको मोक्ष की प्राप्ति हो। ठीक है, तो यह है क्या दर्शन का मूल कि क्यों देखना है अंत में, वह है क्या, क्या, क्या है दर्शन? अंतिम सत्य को प्राप्त करना। और इसके अलग-अलग मार्ग हैं, इन मार्गों पर चर्चा करेंगे। अच्छा, ये जो मार्ग है ना उनके अलग-अलग टाइप हुए। ठीक है, तो जो दर्शन है उनके प्रकार मैं यहीं पर आपके साथ डिस्कस कर लूं। कुछ जो दर्शन हैं वे कहलाते हैं आस्तिक दर्शन। क्या कहलाते हैं वे? आस्तिक दर्शन। कुछ जो दर्शन है वो कहलाते हैं नास्तिक दर्शन। आस्तिक दर्शन और नास्तिक दर्शन कौन-कौन से हुए थे ये हम लोग थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। आस्तिक दर्शन और नास्तिक दर्शन। तो हिंदी जब पढ़ते हैं आप तो वहां पर बात आती है क्या जो ईश्वर पर विश्वास रखता हो आस्तिक, जो ईश्वर पर विश्वास न रखता हो नास्तिक, ऐसी बात पढ़ते हैं। लेकिन यहां पर थोड़ी सी भिन्न बात है। क्या? जो वेदों की प्रमाण्यता पर विश्वास रखते हो, क्या बोला मैंने? वेदों की प्रमाण्यता पर जो विश्वास रखते हो वे आस्तिक हैं। वेदों की प्रमाण्यता पर विश्वास किन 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 ने रखा? तो यहां पर नाम आता है shankhya दर्शन। यही सारे दर्शन हमें अभी पढ़ना है, बिल्कुल नाम याद रखते चलेंगे। shankhya दर्शन, योग दर्शन, वैशेषिक दर्शन, न्याय दर्शन, पूर्व mimansha या जिसको mimansha ही कह देते हैं, उत्तर mimansha, जिसको उत्तर mimansha जिसको जो है वेदांत भी कहा जाता है, इसे ही वेदांत भी कहा जाता है। ये हुए आस्तिक दर्शन जिन्होंने वेदों की प्रमाण्यता पर विश्वास जताया। कुछ हुए नास्तिक दर्शन जैसे जैन, बौद्ध और चार्वाक। और भी थे यहां पर, और भी थे जो मैं किसी क्लास में आपको बता चुका था, क्या आजीवक वगैरह ये सब कुछ बता चुका था, घोर क्रियावादी ये सब, वो सब भी नास्तिक के अंतर्गत आते हैं, परंतु हम उन्हें ज्यादा नहीं पढ़ते हैं इसलिए यहां पर उनका नाम नहीं लिखा हूं। जितना पढ़ते हैं उतना मैं पहले की क्लास में बता चुका हूं आपको, ठीक है, स्टार्टिंग की क्लास में मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। तो ये सब नास्तिक दर्शन है जो वेदों को नहीं मानते। जैन, बौद्ध और चार्वाक ये नहीं मानते वेदों को, बिल्कुल नहीं। ये सब हैं जो वेदों पर विश्वास रखते हैं, इसलिए आस्तिक है। परंतु यहां पर एक क्लासिफिकेशन और बाकी है, जो मैंने कहा हिंदी की कक्षा में जो आप पढ़ते हैं कि ईश्वर पर विश्वास रखने वाला आस्तिक है, ऐसी बात नहीं है। यहां पर जो आस्तिक दर्शन भी हैं, इनमें से अब मैं दोबारा क्लासिफाई करता हूं, ध्यान से समझना कौन-कौन से दर्शन ईश्वरवादी हैं और कौन-कौन से अनिश्वरवादी हैं।
ईश्वरवादी कौन कौन से हैं ईश्वरवादी? तो योग दर्शन ईश्वर पर विश्वास रखता है, वैशेषिक ईश्वर पर विश्वास रखता है, न्याय दर्शन ईश्वर पर विश्वास रखता है और उत्तर mimansha अर्थात वेदांत ईश्वर पर विश्वास रखता है। लेकिन इसके अलावा अगर मैं अनिश्वरवादी कहूं, जो ईश्वर पर विश्वास नहीं रखते, अनिश्वरवादी, तो यह आपको ध्यान रखना है कि shankhya दर्शन अनिश्वरवादी है, पूर्व mimansha अनिश्वरवादी है, जैन, बौद्ध और चार्वाक ये तीनों भी अनिश्वरवादी हैं। अब इसमें आप कंफ्यूज नहीं होना, प्री के एग्जाम में पूछा जाता है तो बिल्कुल बताना कि shankhya दर्शन आस्तिक है, अर्थात वेदों की प्रमाण्यता पर विश्वास रखता है, परंतु वह ईश्वर को नहीं मानता। पूर्व mimansha वेदों के कर्मकांडों को उसके पूरी उसके प्रमाण्यता पर विश्वास रखता है, परंतु ईश्वर को नहीं मानता। ये दो ऐसे हुए। और खैर ये तीन तो ईश्वर को नहीं मानते, या तो आपको पता ही पहले से पता है, जैन बौद्ध मत मैं पढ़ा भी चुका हूं तो ये तो आप जानते ही हैं। क्लियर है बात? तो यहां पर क्लासिफिकेशन में ये डिफरेंस आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि shankhya और पूर्व mimansha आस्तिक होते हुए भी अनिश्वरवादी है, बाकी में कोई दिक्कत नहीं। ये दो को आप ध्यान रखना, एग्जाम में क्वेश्चन यहीं से आता है, ठीक है। तो चलिए फिर हम शुरू करते हैं क्या कि इन्हीं दर्शनों के बारे में पढ़ना। अच्छा, इससे पहले कि मैं एक एक दर्शन को उठा करके बताना चालू करूं, भारतीय दर्शन में चार पुरुषार्थ की बात की गई है, वो भी आपको अभी डिस्कस करता हूं। क्या चीज? चार पुरुषार्थ। मानव जीवन में चार पुरुषार्थ को प्राप्त करना आवश्यक है, यह बताया जाता है। चार पुरुषार्थ के बारे में, मनुष्य को अपने जीवन में चार पुरुषार्थ प्राप्त करने हैं, चार लक्ष्य प्राप्त करने हैं। कौन कौन सा? सबसे पहला है क्या? धर्म, जिसके बारे में धर्म सूत्र में व्याख्या की गई है। धर्म में क्या प्राप्त करना, धर्म सूत्र में क्या बतलाया गया है? तो धर्म सूत्र में जितने भी सामाजिक और धार्मिक जनजीवन के जितने भी नियम हैं उनका क्या होना चाहिए? विनियमन होना चाहिए। अर्थात धर्म अधर्म, सत्य असत्य, क्या सही है क्या गलत है समाज के लिए, है ना, क्या उचित है क्या अनुचित है, इन सब का ज्ञान होना चाहिए। यह है क्या धर्म सूत्र में पहला चीज, सामाजिक नियमों का क्या होना चाहिए? विनियमन होना चाहिए, यह बात। दूसरी चीज है क्या? धर्म हो गया। दूसरा चीज है अर्थ, अर्थात अर्थव्यवस्था। आप सभी को पता है क्या अर्थव्यवस्था कितनी आवश्यक बात है, आर्थिक रूप से स्थायित्व तो कितना आवश्यक है, आप सभी उसी के लिए मेहनत कर रहे हैं। किसको पसंद है कि वो जाने, और जिसको पसंद है वो हिमालय में चला जाता है। जिसको दर्शन का इतना जानने का क्या रहता है उनको मोक्ष के लिए इतना ज्यादा उनका अंदर से उनके अंतरात्मा उनको मोक्ष के लिए पुकारती है, वो वहां हिमालय पहुंच जाते हैं लोग, है ना। आप भी इसको जान रहे हैं, क्यों जान रहे हैं? सिर्फ और सिर्फ अर्थव्यवस्था, आर्थिक स्थायित्व के लिए, वो इंपॉर्टेंट है। तीसरी बात, तीसरा चीज इसमें चाहिए क्या? काम। काम सूत्र में इसके बारे में व्याख्या किया गया है। प्रेम क्या है और प्रेम के बाद में फिर शारीरिक सुख कैसे प्राप्त करना है, इन सब की व्याख्या जो है इस काम में, काम सूत्र में किया जाता है। चौथी बात फिर आती ही क्या? मोक्ष की बात, ठीक है, अर्थात जीवन मृत्यु के चक्र से कैसे मुक्त हो, क्या है यह मोक्ष, इसके बारे में जो है यहाँ चौथे चरण पर मोक्ष में चर्चा की जाती है। और इस मोक्ष प्राप्ति के अलग-अलग मार्ग हैं जिसी के बारे, जिसके बारे में ही आज मैं आपसे चर्चा करने वाला हूं, ठीक है। तो सबसे पहले बढ़िया से हम लोग अभी ये जो छह दर्शन है पहले इन्हीं को ही समझेंगे, सभी पूरे दर्शन को हम लोग नहीं समझेंगे, है ना। We are not going to discuss the doctrine of this. कोई सिद्धांत के बारे में आपको नहीं बताऊंगा मैं आज, आज आपको मैं केवल और केवल कुछ फैक्ट्स बताऊंगा, ठीक है। चलिए, तो पहला टॉपिक डालेंगे shankhya. तो shankhya दर्शन में आगे बढ़ते हैं हम, है ना। दर्शन के जो छह दर्शन हैं, षड्दर्शन है, उनको पढ़ना है। सबसे पहले हम shankhya दर्शन की ओर आगे बढ़ते हैं। shankhya दर्शन, देखिए किसी भी दर्शन को देखेंगे तो सबसे पहले हम देखेंगे कि उससे संबंधित सूत्र कौन से हैं, कौन सा ग्रंथ है, कहने का तात्पर्य, और कौन इसके प्रतिपादक है। मुख्य रूप से हमको ये याद रखते हुए चलना है। सबसे पहला मैंने कहा क्या हमें देखना है, shankhya दर्शन। चलिए shankhya दर्शन, ठीक है, पहला नंबरिंग करते चलते हैं हम। पहला कैसा है यह, ये आस्तिक है कि नास्तिक है? तो बिल्कुल ये क्या है, आस्तिक है। क्या है ये? ये बिल्कुल आस्तिक दर्शन है, ठीक। आस्तिक दर्शन तो है, लेकिन क्या ये ईश्वरवादी है, अनिश्वरवादी है? तो बिल्कुल ध्यान रखेंगे ये अनिश्वरवादी है। अभी थोड़ी देर पहले हमने चर्चा किया था, ठीक है। इससे संबंधित shankhya दर्शन से संबंधित महत्वपूर्ण जो ग्रंथ है वो कौन सी है? ग्रंथ है shankhya कारिका। ग्रंथ है shankhya कारिका या shankhya सूत्र करके याद रखना है आपको। देखो जितने भी धर्म ग्रंथ है ना वो याद रखने की जरूरत नहीं वास्तविक में, क्योंकि उन्हीं के नाम पर है। देखोगे आगे चल के आप समझ में आ जाएगा। महत्वपूर्ण बात यह है कि इसके प्रवर्तक कौन हुए, इस सिद्धांत को बताने वाले कौन हुए, तो ये थे कौन? महर्षि कपिल। कौन हुए थे? महर्षि कपिल हुए थे, ठीक है। इनके बारे में एक दो बातें हम लोग जान लेते हैं, ठीक। ये जो <clears throat> shankhya दर्शन है इनके बारे में एक चीज जान लेते हैं कि shankhya दर्शन वास्तव में भारतीय दर्शन में सबसे प्राचीनतम दर्शन है। ये क्या है? प्राचीनतम दर्शन है, प्राचीनतम चिंतन है ये, प्राचीनतम दर्शन। और इस दर्शन में ये बिल्कुल माना गया है, वेदों की प्रामाण्यता को स्वीकार किया गया है, परंतु ये संसार, ये जो संसार ये ईश्वर की बनाई हुई नहीं है। इसमें क्या बतलाया गया है इसमें बतलाया गया है कि यह जो संसार है वह है और वास्तविक में है, परंतु संसार का निर्माण जो है ये जो है प्रकृति के सतत विकास के कारण हुआ है। क्यों हुआ है? प्रकृति के सतत विकास के कारण हुआ है। और संसार के निर्माण में 25 जो है, 25 मूल तत्व हैं। इसके निर्माण में मूल तत्व कितने हैं? 25 हैं। और इनके सतत विकास की प्रक्रिया से जो है इस संसार का निर्माण हुआ है। ये बात ये बतलाते हैं। इसी 25 में से सबसे पहले तो ये प्रकृति और पुरुष जो है, 25 जो मूल तत्व है उनमें से एक प्रकृति और एक पुरुष है। इस बात से जो एक चीज आपको रिवाइज होनी चाहिए वो ये, जब हम पढ़ रहे थे बौद्ध मत तो वहां पर भी संसार का निर्माण दो तत्वों से हुआ है, प्रकृति और पुरुष, ये बातें बताई थी। और मैंने कहा था ऐसा ये क्यों कहा, कहा गौतम बुद्ध ने, क्योंकि इनके जो पहले आचार्य थे कौन थे? अलार कलाम, वो भी shankhya मत के क्या थे? आचार्य थे। तो यही shankhya मत की ये जो बात है ये कहां पर जाकर के फिट बैठती है? बौद्ध मत में। दोनों ही दोनों अनिश्वरवादी हैं। देखिए प्रकृति और पुरुष से बना है। यहां पर वैसे 25 मूल तत्वों को बताया गया है और प्रकृति के ही सतत विकास का परिणाम है इस संसार का निर्माण, ये इसमें बताया गया है। साथ ही साथ में यहां पर इसमें तीन गुणों के बारे में बताया गया है, सत, रज और तम। सत, रज और तम, तीन गुणों के बारे में बताया गया है। ये तीन गुण जितने लोगों ने भगवत गीता पढ़ा है उनको समझ में आ रहा होगा। ये सातवें अध्याय में भगवत गीता में इनकी चर्चा की जाती है, क्या है सत, क्या है रज, क्या है तम, इसके बारे में बस साधारण भाषा में बता रहा हूं। इसका बहुत गहन अर्थ होता है, परंतु साधारण भाषा में समझ लो कि संसार में जो भी अच्छाई बुराई को जानना, सत्य असत्य को पहचानना, ये सब सतोगुण में आते हैं। ठीक है, सतोगुण में आते हैं। और तामसिक गुणों में जितनी भी बुराइयां हैं वे सारी चीजें आती हैं। रजोगुण वह स्थिति है जब आपको ज्ञान होता है सत्य क्या है, परंतु आपके ऊपर तम जब हावी होता है। कई बार आपको निर्णय कुछ ऐसे लेने होते हैं, जैसे आ, अगर आप यह बात कहें कि हमें ahinsha का पालन करना चाहिए, सत्य गुण है, बिल्कुल सही बात है, ahinsha, किसी को मारना पीटना नहीं चाहिए, किसी को नहीं मारना पीटना चाहिए। कोई यदि हत्यारा किसी कोई एक इंसान किसी दूसरे व्यक्ति की हत्या कर देता है, वो पाप है, वो गलत है, बिल्कुल तमोगुण में आया। लेकिन हमारे वे सारे भाई फौजी सिपाही जो बॉर्डर पर हमारी रक्षा के लिए किसी का वध कर देते हैं, तो वहां पर हम उसे क्या, उसे हम बुरी बात कहेंगे? नहीं। और क्या हम किसी को मारना सही ठहरा देंगे? नहीं। परंतु वहां उनको एक निर्णय लेना था, लाखों की रक्षा के लिए किसी एक को यहां पर क्या है, मौत के घाट उतार, उतारना आवश्यक था। तो ये केवल एक एग्जाम्पल बता रहा हूं। ऐसे हर चीज में, खाने पीने से लेकर के हर चीज में, दैनंदिन जीवन में या तो सत्व गुण का पालन होता है या तामसिक गुणों से युक्त होता है कोई, और कुछ होते हैं जो इन दोनों का ही, इन दोनों का ही क्या होता है, मिक्स होता है। और हम सबका जीवन जो है लगभग ये आ, मिक्स लाइफ में जो है चल रहा होता है। ठीक है बात। तो shankhya दर्शन में सत, रज और तम तीन गुणों के बारे में जो है चर्चा की गई है। अच्छा, ये गुण भगवत गीता से यहां लिया गया है ये मत सोचना, यहां से गीता में लिया गया है। श्री कृष्ण जी ने कहा था कि अगर आचार्यों में मुझे समझा जाए, जब वो अपना विकराल रूप लेकर के आते हैं, विराट रूप लेकर के आते हैं ना, तो उस समय उन्होंने अर्जुन से कहा था कि पार्थ यदि मुझे आचार्यों में गिना जाए तो मैं सबसे जो है सबसे महत्वपूर्ण आचार्य कपिल के समान हूं, कपिल के रूप के समान मैं हूं बोल रहे हैं। कहने का मतलब आचार्य कपिल, महर्षि कपिल पहले से ही विख्यात हैं और उनकी ये जो दार्शनिक व्याख्या है वो विख्यात है। तो दार्शनिक के रूप में कपिल अपने आप को बतलाते हैं श्री कृष्ण, अर्थात ये सांख्य जो है उससे भी पुराना है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। दूसरी बात हम आते हैं, दूसरा जो हमारा दर्शन है वो है योग। देखो सांख्य दर्शन के बारे में, पूरे इसके सिद्धांतों के बारे में बाद में चर्चा करेंगे, है ना। आपके लिए अभी के लिए इतना ही क्या है, पर्याप्त है। ठीक, तो योग, योग दर्शन में जो आपको ग्रंथ जाननी है उसका नाम है योग सूत्र। और इसके प्रतिपादक कौन हुए, तो इसके प्रतिपादक आप सभी इसको बिल्कुल अगर तुक्का भी लगाने बोलता तो आप जान जाते कौन है, पतंजलि। ठीक है, एक विशेष व्यक्ति के कारण में, उनके कारण ये पतंजलि नाम बहुत ज्यादा प्रसिद्ध हो गया है। योगाचार्य हैं वे और उनके पूरे क्या पतंजलि नाम से उनका पूरा कंपनी चल रहा है। क्यों? योग दर्शन के प्रतिपादक का ही नाम क्या है, पतंजलि है। ठीक है बात, तो पतंजलि। अब देखो यहां पर <clears throat> योग दर्शन में वास्तव में सांख्य दर्शन की ही चीजों को अपनाया गया। सांख्य दर्शन की जितने भी मूलभूत सिद्धांत है सब योग दर्शन में है। एक चीज ऐड कर दिया गया है, वह है ईश्वर। क्या ऐड कर दिया गया है? ईश्वर। यहां पर बिल्कुल ध्यान रखना कि योग दर्शन, योग दर्शन ये आस्तिक भी है, आस्तिक भी है और साथ ही साथ वह ईश्वरवादी भी है। तो ईश्वर में यदि आप सांख्य दर्शन अर्थात सांख्य दर्शन के पूरे सिद्धांतों में यदि हम ईश्वर को भी अगर मिला दें तो वो क्या बन जाता है, योग दर्शन बन जाता है। योग दर्शन में मुख्य रूप से किस बारे में बात किया गया है, तो योग दर्शन में बताया गया है कि मनुष्य को मोक्ष की प्राप्ति ध्यान लगाने से हो सकती है। यह जो संपूर्ण संसार है जो कि प्रकृति और पुरुष से मिलकर के बना है, यहां मनुष्य को यदि मोक्ष प्राप्ति करनी है तो उसे प्रकृति से अलग होना होगा। प्रकृति से अलग होने के लिए उसे योग करना होगा। ये पुरुष को अगर मोक्ष प्राप्त करना है तो उसे क्या करना होगा, योग करना होगा। और उन्होंने योग के लिए बतलाया कि मनुष्य के लिए सबसे ज्यादा आवश्यक बात है आत्मनियंत्रण। आत्मनियंत्रण सबसे महत्वपूर्ण है और आवश्यकता पड़ने पर आत्मयातना पर भी बल दिया गया है।
आत्मयातना पर भी बल दिया गया है किसमें? योग में। बिल्कुल। अब देखो, इसको मैं एक्सप्लेन करता हूं, आप खुद समझ जाओगे, आप अपने जीवन में खुद अपनाते हो, आप अपने आप को आत्मनियंत्रण रखते हो। आपको पता है कि एग्जाम टाइम है तो एग्जाम टाइम में आपको इतना ज्यादा पढ़ना है, सोना कम कर देते हो, नियंत्रित करते हो खुद को, अपने खान पीन, उठना बैठना, बहुत सारी चीजें। एग्जाम का टाइम है, भले के जी एफ टू पार्ट आ जाए, उसका सेकंड पार्ट आ जाए, आप नहीं देखने जाओगे, आत्मनियंत्रण। कुछ लोग चले भी जाओगे, क्या फर्क पड़ता है, है ना, तो छोड़ो, जो चले जाते हैं उनकी बात नहीं है। नियंत्रण रखना जरूरी, और जरूरत पड़ने पर आत्मयातना। बहुत से लोग हैं जो जरूरत से ज्यादा यातना दे देते हैं, फिर एग्जाम के दिन जाके तबीयत खराब हो जाता है, वो भी मत करना। गौतम बुद्ध वाली बात को अपनाना, मध्यम मार्ग को अपनाना, ठीक है। तो आत्मयातना और आत्मनियंत्रण पर जो है इन्होंने बल दिया। इन्होंने बतलाया कि आत्मनियंत्रण से, आत्मयातना से ये इन्होंने आत्मशुद्धिकरण के आठ मार्ग बताए, जिसको हम कहते हैं क्या, इसे हम कहते हैं अष्टांग योग, सॉरी अष्टांग योग। देखो अष्टांग योग का मतलब आठ प्रकार का योग नहीं है, परंतु योग के आठ आयाम हैं जिनका एक साथ ही क्या करना चाहिए, एक साथ उनका प्रयास करना चाहिए, अभ्यास करना चाहिए। योग के आठ अंग के बारे में बताया, आठ आयामों के बारे में बताया, जिससे कि व्यक्ति को आत्मिक, मानसिक और शारीरिक रूप से उसका शुद्धिकरण होता है। तो अष्टांग योग में क्या बताया गया, इसमें व्यक्ति को मानसिक, शारीरिक और आत्मिक रूप से शुद्ध होने के बारे में बतलाया गया। इस अष्टांग योग के माध्यम से ही व्यक्ति आत्मनियंत्रण कर सकता है, वह इस योग के माध्यम से ही पुरुष मोक्ष की ओर आगे बढ़ सकता है, यह बताया गया है योग सूत्र में। ठीक है, अब एक बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, इसलिए मैं अष्टांग योग के इन आठों को, आठ जो इसके अंग है, योग के आठ अंग है, उनको एक बार आपसे चर्चा कर लेता हूं, है ना। तो सबसे पहला है इसमें यम, दूसरा है नियम। बहुत से लोगों को याद होगा ही, खासकर जो लोग पहले पेपर सिक्स दर्शन शास्त्र की तैयारी कर चुके हैं उनको तो याद होगा ही। यम, नियम, तीसरा है आसन, चौथा है प्राणायाम, प्राणायाम, पांचवा है प्रत्याहार, छठवां है धारणा, सातवां ध्यान और आठवां है समाधि। ये है क्या आठ जो है योग, इन्हीं को जो है मनुष्य को अपनाना है, ये बात जो है अष्टांग योग में बताया जाता है। क्या है ये, बिल्कुल एक बार चर्चा करते हैं। यम, यम में बताया गया है सामाजिक नैतिकता के बारे में। क्या बताया गया है? सामाजिक नैतिकता के बारे में इसमें बताया गया है। और ये सामाजिक नैतिकता क्या है, तो सामाजिक नैतिकता के पांच अंग बताए गए हैं अष्टांग योग में। यम जो है, पहला जो नियम है वह है सामाजिक नैतिकता को लेकर के है। इसके पांच जो है अंग बताए गए हैं, कौन कौन से? सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य।
मतलब ये तो वही पांच हुए जिसको हम लोग पंच महाव्रत के रूप में जैन मत में पढ़ते हैं। जी हाँ, बिल्कुल वही। कौन कौन सी बात? सत्य, अहिंसा, मैं लिख नहीं रहा हूं, मुझे उम्मीद है आप लिख लोगे और जैन मत पढ़ के आए हो, सब जानते हो इन चीजों को। क्या? सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य, इनके अर्थ भी आपको पता है। तो वही सामाजिक नैतिकता वाली बात है। नियम में हम देखते हैं व्यक्तिगत नैतिकता को। व्यक्तिगत नैतिकता, अब व्यक्तिगत नैतिकता क्या है? तो स्वयं अपने लिए सत्य का कार्य कर, कार्य करना, शुद्ध करना खुद को। दैनंदिनी जीवन में, दैनंदिनी जीवन में अपने आप को नियम में बांध करके रखना। जैसे कि कोई भी आप कर्म कर रहे हैं, सुबह स्नान ध्यान शौच से लेकर के खान पीन, कब क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, पूरा आपके दैनंदिन जीवन का एक समय सारणी होना चाहिए। आप वेल शेड्यूल्ड टाइम टेबल आपका जो है बना रहे और आप उसको फॉलो करते रहे, वही क्या है, नियम है। कुछ भी कुछ भी हरकत नहीं कि सुबह उठे बस घूम रहे हैं घूम रहे हैं। रात को सबसे एक बेहतर शरीर के लिए आवश्यक क्या होता है, सुबह का नाश्ता अच्छा हो, दोपहर थोड़ा कम खाएं, रात को या तो ना खाओ या थोड़ा खा करके आराम करो, प्रॉपर आप सात आठ घंटे की नींद लो, ये सब कुछ नियम है, है ना, डॉक्टर्स भी जो सिखाते हैं। लेकिन हम क्या करते हैं, रात को तीन चार बजे तक मोबाइल को चक रहे हैं, इधर सुबह के दस बजे तक आ, सो रहे हैं, दस ग्यारह बजे उठे, घूम फिर लिए, दो तीन बजे तक लंच कर रहे हैं, उसके बाद फिर घूम रहे हैं, शाम को कुछ भी खा रहे हैं, मोमोज खाते घूम रहे हैं, रात को ग्यारह बारह बजे डिनर कर रहे हैं और भरपेट कर रहे हैं, चिकन खा रहे हैं दबा के। तो ये ये सही नहीं है। तो नियम में क्या है, व्यक्तिगत नैतिकता को देखना है। तीसरी बात क्या है, आसन। आसन में क्या करना है आपको, आसन में सभी जो हमारे शरीर के जो अंग हैं उनको कंट्रोल में करना सीखना है। और इसके लिए हम कहते हैं क्या, शरीर की साधना। ठीक है, आसन में बैठना है चुपचाप। तब हम करते हैं क्या, प्राणायाम। जब हम आसन कर लेते हैं, आसन के बाद में श्वास और प्रश्वास को जो हम नियंत्रित करते हैं, उसे कभी अपने स्वेच्छानुसार रोकते हैं और छोड़ते हैं, वही क्या है, श्वास पर नियंत्रण ही प्राणायाम है। फिर हम देखते हैं क्या, प्रत्याहार। प्रत्याहार का मतलब होता है इंद्रियों को अंतर्मुखी करना। इंद्रियों को अंतर्मुखी करना। अंतर्मुखी कैसे करेंगे? इंद्रियों को अंतर्मुखी करना, इंद्रियों को अंतर्मुखी। देखो प्रत्याहार को डायरेक्टली ऐसे समझ लो, प्रतिधन आहार, जो आहार आपकी आत्मा मांगती है, जो सुख आपकी आत्मा मांग रही है, डिमांड कर रही है, वो उसे ना दे करके कुछ उसके लिए जो अच्छा हो वो कार्य करना। जैसे आपको PSC क्रैक करना है, आपकी आत्मा कितना भी डिमांड करे कि भाई ठंड का समय है, कंबल उठा बिस्तर में घुस जा, ये आपकी आत्मा इस सुख को की प्राप्ति के लिए ललायित हो रही है, परंतु आपको क्या करना है, प्रत्याहार।
आपको ठंड में कांपते हुए भी तो रूम हीटर चालू कर लो, थोड़ा कंबल जैकेट डाल लो, लेकिन कांपते हाथों से ही सही आपको नोट्स बनाते हुए मुझे पढ़ना है। ये क्या है? यही प्रत्याहार है, तभी आप सफल होगे। प्रत्याहार आवश्यक है। इंद्रियों को अंतर्मुखी करना। इंद्रियां तो चाहती हैं बाहरी सुख, आपका आंख चाहता है अच्छे दृश्यों को देखना, परंतु नहीं, आप देखोगे वही जो आपके लिए शुद्ध हो, आपके लिए सही हो, वो देखोगे। आप चाहते हो अचानक कुछ गलती हो जाती है, कुछ गलत हो जाता है आपके साथ में, आप चाहते हो तुरंत उसको क्या, उसके लिए अपशब्द कहना, गाली दे देना, लेकिन अंतर्मुखी रहोगे आप, आत्मनियंत्रित करोगे स्वयं को। ये क्या है? ये प्रत्याहार है। तब हम आते हैं धारणा पर। और धारणा क्या है? धारणा का मतलब होता है मन को एकाग्रचित करना। मन एकाग्रचित करना है। अब देखो, धारणा और ध्यान, इस पर जो है ना एकदम बिल्कुल ध्यान में रखना। धारणा में हम मन को एकाग्रचित करके किसी एक ध्येय विषय की ओर केंद्रित करते हैं। ध्येय विषय की ओर हम इसको केंद्रित करते हैं। और ध्यान में क्या होता है कि जब हमारा किसी एक विषय में ध्यान केंद्रित हो चुका है, यहां पर क्या हो रहा है ध्यान में कि एक स्थान पर यदि ध्यान केंद्रित हो चुका है तो निरंतर मन को उसी स्थान पर निरं-, निरंतर मन को एकाग्रचित रखना, एकाग्रचित रखना। देखो पहली बात क्या है, धारणा। धारणा में हम मन को किसी एक ध्येय विषय में एकाग्रचित करते हैं और ध्यान में अब जिस वस्तु पर, जिस विषय पर हमारा ध्यान जा चुका है, हमारा मन जा चुका है, तो अब निरंतर रूप से मन को उसी में ही एकाग्रचित रखना है। ये क्या है? ध्यान है। तो समाधि किसे कहते हैं? समाधि कहते हैं जब जो है, जो हमारा चित्त है, जो चित्त है, अब देखो उसको एकाग्रता की आवश्यकता नहीं, चित्त जो है वह हमारे ध्यान ध्येय के विषय में, ध्येय के विषय में उसके चिंतन में, ध्येय के विषय में उसके चिंतन में सदैव ही उसमें लिप्त है। केवल और केवल उसको, केवल और केवल उसको वही अपना ध्येय ही दिखलाई पड़ रहा है, उसी के चिंतन में लिप्त है हमारा चित्त, तब उसे कहते हैं क्या? समाधि। ये स्टेप ही है PSC का आपके लिए। पहले आप क्या है, अपने आप को क्या करते हो, नियंत्रित करते हुए प्रत्याहार तक पहुंचते हो और किताब की ओर अपनी, अपने को लेके जाते हो। फिर आप अपने आप को ध्यान केवल कहां लगाते हो, आपका मन एकाग्रचित होता है। आपका विषय क्या है, PSC. PSC में ही अपने आप को आप अपने ध्येय विषय में आपको बांध करके रखते हो, और तब फिर बाद में धीरे धीरे आपका मन जो है केवल PSC की ओर जाता है। मतलब ऐसी स्थिति एक आती है जब आप पहले तो आप कंट्रोल करते हो खुद को और उस विषय में ध्यान लगाने की कोशिश करते हो। ये वो टाइम है जब आप हमसे पूछते हो कि सर PSC निकालने के लिए कितने घंटे पढ़ना पड़ता है, और हम मन बहलाने के लिए फिर उनको कभी-कभी बता देते हैं दो तीन घंटे पढ़ो, चार घंटे पढ़ो, ऐसी बातें। लेकिन धीरे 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 आपको खुद ये समझ में आता है, बात ये नहीं है कि कितने घंटे पढ़ के PSC निकलेगा, बात यह है कि PSC अगर निकालना है तो PSC के अलावा बाकी चीजों को कितना कम टाइम दूं। केवल इतना घंटा सोना, केवल इतना घंटा अपने दैनिक कार्यों में लगाना, खाना पीना सोना, इन सब चीजों में लगाना, और बाकी पूरा का पूरा ध्यान कहाँ होना चाहिए, PSC में। समझ लो इस बात को, कितने घंटे पीएस पढ़ने से PSC नहीं, अगर तुम्हारा लक्ष्य PSC तो उसके अलावा कुछ और सोचना ही क्यों। तो ये दूसरी वाली जो बात है ना, ध्यान, ये वो है। अभी आप, अभी आपने चालू किया है पढ़ना, कुछ लोग धारणा तक पहुंच चुके हैं और बहुत से लोग होंगे जिनका इस साल सिलेक्शन होने वाला है, वो लोग जो जिनके मन में निरंतर ही अब क्या चल रहा है, उनके मन में केवल PSC चल रहा है। ये, ये वाला सातवां लेवल। आठवें लेवल पर भी कुछ लोग होते हो, या तो पहुंचने वाले हो या पहुंच चुके हो, बताता हूं क्या है वो। ये वो टाइम है जब आप केवल सोचते भी सिर्फ PSC के बारे में हो। मतलब आपका दोस्त बोल दे कि भाई थोड़ा पहुंच जाना है ना, दीदी की शादी है, थोड़ा हाथ बटाने लगना, आप वहां पहुंच गए। अब शादी में गलती से वहां पर कोई चाचा जी ताऊ जी टाइप के लोग किसी इंसान को उधर से फटकार लगा दे, ए रामू चल प्लेट उधर से लगा, आप जाके उसी को सुनाने लगते हो। अकॉर्डिंग टू द आर्टिकल 14, स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार, पता नहीं क्या क्या बातें करने लगते हो अंकल के साथ आप। कोई वो ऐसे कर्मकांड या रिचुअल्स के बारे में बात करने लगता है, आप उनको ज्ञान देने लग जाते हो, नहीं अंकल ये गलत है, ये सही है वगैरह। आपके अंदर में, आपके चिंतन में, आपके जुबान में, आपके मन मस्तिष्क में केवल PSC चलता है, उसके विषय चलते हैं। ये वो टाइम है समाधि की, और समाधि मिल जाए आपकी PSC लग ही जानी है। समझ में आ गई बात? तो ये एक वक्त आता है। देखो भाई प्रैक्टिकल लाइफ में ऐसा मत करना है ना, या तो शादी में जाओ मत, और जाओ तो इंसान बन के जाना, PSC का ज्ञान लेके वहां मत चले आना, कूद मत पड़ना। लोग यहाँ बात कर रहे हैं, एक दूसरे का हंसी मजाक उड़ा रहे हैं, और वहां जाकर तुम उनको ज्ञान दे रहे हो, है ना। हंसी मजाक की बातें अलग हैं, आपको साधारण मनुष्य की भांति जीवन भी जीना है, ठीक है बात। तो ये अष्टांग है, योग है, जिनको आपको ध्यान में रखना है, इसके क्रम याद रखना है। ये एक सूत्र में मैं आपको बताऊंगा, सूत्र मतलब यह एक आ, संस्कृत का श्लोक है जिसके बारे में हम दर्शन शास्त्र में चर्चा करते हैं। फिलहाल आप इन आठों को ध्यान रखेंगे। इसके बाद हम अगला आते हैं क्या, न्याय दर्शन की ओर। तो अगला है न्याय दर्शन, ठीक है, न्याय दर्शन टॉपिक डालेंगे, shankhya दर्शन, योग दर्शन, अब न्याय दर्शन।
इसका प्रमुख ग्रंथ हुआ न्याय सूत्र। तीसरे नंबर पर हम देख रहे हैं न्याय दर्शन को। इसका प्रमुख ग्रंथ कौन हुआ? न्याय सूत्र हुआ। और इसके प्रतिपादक कौन हुए? तो इसके प्रतिपादक के रूप में हमको ध्यान में रखना है कि इनको अक्षपाद गौतम को, ठीक है, महर्षि अक्षपाद गौतम, महर्षि अक्षपाद गौतम। चलिए न्याय दर्शन, तो न्याय दर्शन में क्या बतलाया गया, किस बारे में बात किया जा रहा है, इसको देखते हैं, है ना। देखो न्याय दर्शन में, अच्छा न्याय दर्शन कैसा है, ये ईश्वर को मानता है कि नहीं मानता है? बिल्कुल ईश्वरवादी है ये। और यदि हम कहें कि ये आस्तिक है नास्तिक है, तो बिल्कुल ये आस्तिक है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं न्याय दर्शन में। तो ये ईश्वरवादी भी है और ये क्या है, ये मानता है वेदों की प्रमाण्यता पर भी ये विश्वास रखता है। न्याय दर्शन में जो मुख्य रूप से सिखलाया गया, जिस बारे में चर्चा की गई, वह क्या है, प्रमाण्यता के बारे में बात करता है। ये बात करता है तर्क के बारे में। किसी भी चीज को लेकर के उस पर तर्क करना है। किस पर तर्क करना है? जिसका प्रमाण हो। तो जो प्रमाणिक है, प्रमाण पर हमको क्या करना है, तर्क करना है। इसीलिए न्याय दर्शन के लिए प्रसिद्ध बात जो कही जाती क्या, यह किस पर आधारित है? यह आधारित है तर्कशास्त्र पर। किस पर आधारित है न्याय दर्शन? तर्कशास्त्र पर आधारित है। और ये तर्क देता है किस पर? जो प्रमाण है, ये उस पर तर्क देता है, उसका विश्लेषण करता है। इसलिए इसको विश ये क्या करता है, विश्लेषण करता है, ठीक है। तो कोई भी प्रमाण है, कोई भी जो प्रमाण हमको मिलता है उस पर ही हमको क्या करना है, तर्क करना है, उसका विश्लेषण करना है। और ऐसा करने से, तर्क के माध्यम से ही, इस तर्क के माध्यम से ही हमें मोक्ष की प्राप्ति हो सकती है, ऐसा बताता है न्याय दर्शन। मोक्ष प्राप्ति के लिए न केवल कर्मकांड जो है किसी को फॉलो करने से करना है, बल्कि उस पर तर्क लगाना है, तब हमें मोक्ष की प्राप्ति होगी। इस तरीके से बात करता है। और यह तर्क है क्या, तर्क क्या है जो हमें मोक्ष तक लेके जा रहा है? तो तर्क से तात्पर्य है वह जो सत्य को प्राप्त करने में क्या करे, सहायता करे। भाई हम तर्क किसे कहते हैं? तर्क अगर हम देते हैं किसी भी चीज को लेकर के, तो तर्क देने का उद्देश्य क्या होता है कि किसी भी चीज की, किसी भी बात की, किसी की भी वास्तविकता के, किसी भी चीज के वास्तविकता तक, उसके सत्य तक पहुंचने का मार्ग बनता है। वो वो उसका क्या बनता है, माध्यम बनता है। तो यहां पर भी मोक्ष तक पहुंचने के लिए तर्क क्या है? तर्क वास्तविकता तक, उस परम सत्य तक पहुंचने का क्या है, मार्ग है। ऐसा बताया गया है कि इसमें न्याय दर्शन को वह जो सत्य के ज्ञान में क्या करे, सहायता करे। और ऐसे जो है चार तर्क, तर्क के बारे में बताया गया है। तर्क कितने हैं बोल, बोलता है ये, ये हैं चार। सबसे पहला है प्रत्यक्ष, जो आप देखते हैं, सुनते हैं, समझते हैं, वह है प्रत्यक्ष। दूसरा क्या है? दूसरा है अनुमान, अर्थात जो फिर आप खुद एनालिसिस करते हैं, किसी भी चीज को देख करके आप व्याख्या करते हैं, प्रत्यक्ष में आप जो देखते हैं सुनते हैं वो चीजें अनुमान, अर्थात जब आप व्याख्या करते हैं। तीसरी बात है उपमान, जब आप तुलना करते हैं, तुलना करने वाली बात याद है उपमेय, क्या उपमा अलंकार वाली बात, पीपर पात सरिस मंडोला, है ना, पीपल के पत्ते के समान मन डोल रहा है, हिल रहा है, विचलित है। तो उपमान, जब तुलना करके हम क्या करते हैं, तर्क देते हैं। और चौथा है शब्द, चौथा क्या है, शब्द। तो इस प्रकार से ये चार चीजें हैं जहां से क्या है, तर्क जन्म लेता है। और हमें ध्यान रखना है कि न्याय दर्शन में तर्क शास्त्र को ही सबसे ज्यादा महत्व दिया गया है, इसी के माध्यम से मोक्ष तक पहुंचा जा सकता है। अगली बात करते हैं हम, चौथे दर्शन के रूप में हम देखते हैं न्याय दर्शन हो गया तो वैशेषिक, ठीक है। अच्छा देखो, जैसे वैशेषिक, जिस प्रकार से योग दर्शन जो है shankhya से जुड़ा है, उसी प्रकार से वैशेषिक भी न्याय दर्शन से जुड़ा है। न्याय दर्शन के ही सिद्धांतों को, न्याय दर्शन के भी सिद्धांतों को वैशेषिक दर्शन में माना गया है। अंतर इतना है कि यह जो वैशेषिक दर्शन है ना, ये जो है मुख्य रूप से ये स्वतंत्र रूप से भौतिकवादी विज्ञानवादी है। क्या ये वैशेषिक दर्शन में हमको एक बात याद रखना है कि है तो ये न्याय दर्शन जैसा ही तर्क की बात करता है, प्रमाण्यता की बात करता है, विश्लेषण की बात करता है, परंतु यह स्वतंत्र भौतिक विज्ञानवादी है। ये कैसा है? भौतिक विज्ञानवादी है। ये आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है। ये यकीन रखता है, यह विश्वास रखता है इस बात पर, संसार के प्रत्येक वस्तु के परमाणविक संरचना पर यह विश्वास रखता है, परमाणु पर। संसार की सभी चीजों का जो सबसे सूक्ष्मतम रूप है वह परमाणु है, इस बात पर यह जो है विश्वास रखता है। ये किस पर विश्वास रखता है? ये यथार्थ पर विश्वास रखता है, यथार्थवादी है ये। और यह भी ध्यान देता है किस पर? तर्क पर ध्यान देता है। क्यों? न्याय दर्शन से ये अभिप्रेरित है, ये जो मैंने बताया, ठीक है। अच्छा, इसके प्रवर्तक के बारे में मैं नहीं बता पाया था, बिल्कुल ध्यान रखना। वैशेषिक दर्शन से संबंधित जो सूत्र है, जो ग्रंथ है, वो क्या है? वैशेषिक सूत्र ही है, वैशेषिक सूत्र ही है। और इसके प्रवर्तक कौन हुए थे? तो वो थे महर्षि कणाद, महर्षि कणाद। कक्षा आठवीं की किताब में, सातवीं आठवीं किताब में जब पहली बार परमाणु की संरचना वगैरह पढ़ाई जाती है बच्चों को, तो वहां पर भी जॉन डाल्टन से पहले महर्षि कणाद के बारे में लिखा जाता है कि इन्होंने सबसे पहले अणुवाद को जन्म दिया, आणविक संरचना के बारे में इन्होंने बताया। विज्ञान की वो सातवीं आठवीं किताब में जो है महर्षि कणाद का उल्लेख होता है। किसके संबंधित है वो? वैशेषिक दर्शन से। इससे आप इसके परमाणु के सिद्धांत को जो है बिल्कुल याद रखना। और मोक्ष प्राप्ति का मार्ग क्या है? देखो, संसार की परमाणविक संरचना पर इसने बात की और मोक्ष प्राप्ति के मार्ग के बारे में जब इनकी चर्चा की जाए तो यह ठीक वैसा है जैसा कि न्याय दर्शन बात करता है, अर्थात अर्थात कि यह भी तर्क पर बात करता है। तर्क है अर्थात जो भी हम बात कर रहे हैं, हम सत्यता की ओर ले जाने के लिए यदि सत्य ज्ञान में यदि कोई सहायक है वह तर्क है, और सत्य ज्ञान से ही मोक्ष की प्राप्ति हो सकती है। यही क्या है, वैशेषिक दर्शन है। क्या याद रखना है आपको, ये परमाणविक संरचना, स्वतंत्र भौतिक विज्ञानवादी हैं ये, और महर्षि कणाद इसके प्रणेता हैं। ठीक है, चलो अब आते हैं पांचवा पर, और पांचवें नंबर पर डालिएगा mimansha या पूर्व mimansha. देखो ये दोनों अंत के जो दो हैं, पांच और छह, इसको मैं थोड़ा कंपेयर करते हुए पढ़ाता हूं आपको, ज्यादा उचित रहेगा। ठीक है, एक पांचवें नंबर पर डालिएगा टॉपिक क्या, mimansha या पूर्व mimansha. क्या कहेंगे हम इसको, पूर्व mimansha. और छठवें नंबर पर टॉपिक डालिएगा उत्तर mimansha, उत्तर mimansha. इसी को वेदांत भी कहा गया, वेदांत भी कहा गया। अब इसको कंपेयर करते हुए देखते हैं, ठीक है, समझते हैं, दोनों ही चीजों को समझते हैं। क्यों कंपेयर कर रहा हूं समझ में आएगा। देखो पाणिनि के अष्टाध्यायी के अनुसार, जो उनकी संस्कृत व्याकरण है उनके अनुसार, पाणिनि के अनुसार mimansha का मतलब होता है जानने की इच्छा अर्थात जिज्ञासा। तो जहां जिज्ञासा है उसे हम कहते हैं क्या, mimansha. अब ये जिज्ञासा दो प्रकार की हुई। जिज्ञासा कितने प्रकार की हुई भाई, दो प्रकार की हुई। जिज्ञासा दोनों में ही है, पूर्व mimansha भी उत्तर mimansha भी, इसलिए इसका नाम उत्तर mimansha ध्यान रखना जरूरी है। किताबों में कई बार इसको mimansha और इसको वेदांत बोल देता है, बट दोनों ही नाम ध्यान रखना, उसी कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो जानने का प्रयास जब व्यक्ति करता है अर्थात जिज्ञासा जब है, तो जानने की लालसा में सबसे पहले वो जो जानता है तर्क का प्रयोग करता है, और सबसे पहले वो जो जानता है वह होता है क्या, उसका स्वयं का कर्म और धर्म, इनके बारे में जानने का प्रयत्न करता है। और जब वो स्वयं को जान लेता है, प्रथम लालसा पूर्ण होती है, तब वह जानने का प्रयत्न करता है ब्रह्म को। किसको? ब्रह्म को। पहले वो क्या किया, पहले उसने तर्क पर विश्वास किया, मनुष्य ने तर्क पर विश्वास किया और तर्क से अर्थ जो निकला उस पर उसने क्या किया, इससे उसकी जानने की इच्छा या जिज्ञासा जो है पूर्ण हुई। तो जिज्ञासा कहां पर जाके पूर्ण हो रही है? कोई भी बात, कोई भी बात यदि उसका तर्क है तो तर्क का अर्थ निकालता है और अर्थ निकाल करके अपनी इच्छा को पूर्ण करता है। इसे कहा गया धर्म mimansha. क्या कहा गया इसे? धर्म mimansha कहा गया। क्लियर है बात? ये किस पर ध्यान दे रहा है? मानव जीवन के कर्म, धर्म, तर्क पर ये जो है ध्यान दे रहा है। ठीक है, ये जानने का प्रथम प्रयास है। जब मनुष्य जान ले, मानव जीवन को जान ले, जीवन के चरणों को जान ले, तब वह दूसरा प्रयत्न किस पर करता है? उत्तर mimansha, जानने का द्वितीय प्रयास। और जानने के द्वितीय प्रयास में वह किसको जानने का प्रयत्न करता है? वह प्रयत्न करता है ब्रह्म को जानने का। कैसे?
जब मनुष्य अपने अर्थ को, अपने धर्म को समझ लेता है, उसके पश्चात ही तो ज्ञान फूटता है उसके अंदर से, संसार क्या है, ईश्वर कौन है, मोक्ष कैसे मिलेगा, आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है, ऐसी सब बातों का, ऐसी सब प्रश्नों का जब उत्तर देने का प्रयत्न किया गया, इसे ही कहा गया क्या, ब्रह्म की ओर प्रयास करना। जो संसार में नहीं है उसको जानने का प्रयत्न करना, इंद्रियातीत चीजों को जानने का प्रयत्न करना, और यही इसलिए इसे कहा गया क्या, ब्रह्म mimansha कहा गया। क्या कहा गया इसे? ब्रह्म mimansha। एक तरफ यह है धर्म mimansha, दूसरी तरफ यह है क्या, ब्रह्म mimansha। क्लियर है बात? इसके प्रतिपादक कौन है? इसका सूत्र, इसका जो धर्म ग्रंथ है वह क्या है? इसका धर्म ग्रंथ है mimansha सूत्र, mimansha सूत्र। और इसके प्रवर्तक कौन हुए? इसके प्रवर्तक थे जैमिनी। जैमिनी, बिल्कुल ध्यान में रखिएगा, जैमिनी। और उत्तर mimansha, उत्तर mimansha में जो जिसको हम कहते हैं क्या, इनका धर्म ग्रंथ कौन हुआ, तो यहां पर ध्यान रखिएगा ब्रह्म सूत्र, ब्रह्म सूत्र को ध्यान रखना है। और इसके प्रवर्तक कौन हुए? इसके प्रवर्तक हुए थे krishna द्वैपायन, krishna द्वैपायन बादरायण व्यास, बादरायण व्यास। ठीक है बात? क्या कहा मैंने? इसके जो प्रवर्तक हुए कौन थे? जैमिनी। इसके प्रवर्तक हुए थे krishna द्वैपायन बादरायण व्यास, ये इसके प्रवर्तक हुए। ये धर्म mimansha है, यह ब्रह्म mimansha है। क्लियर है बात? यहां पर पूर्व mimansha में यह बात की गई कि यदि मनुष्य कर्म करता है तो उसके कर्म से ही कर्म फल जन्म लेता है। कर्म करने से पहले कोई कर्म फल जन्म लेगा क्या? नहीं, कर्म करना होगा, कर्म से ही कर्म फल की क्या होता है, जन्म होता है। इस कर्म और कर्म फल को जोड़ने वाला कौन है? इसे ही अपूर्व का सिद्धांत कहा गया। क्या कहा गया? अपूर्व का सिद्धांत कहा गया। PSC में पूछा गया प्रश्न है ये, अपूर्व का सिद्धांत ये कौन मानता है? ये पूर्व mimansha वाले मानते हैं अपूर्व का सिद्धांत। यहां पर तर्क का प्रयोग किया जाता है व्याख्या करने के लिए। क्या करना है यहां? तर्क का प्रयोग किया जाता है व्याख्या करने के लिए, और तब जानने का प्रयास जो लालसा है वह यहां पर पूर्ण होता है। जबकि यहां हम देखते हैं उत्तर mimansha में जहां पर क्या बताया गया, वेदों को सत्य बताया गया, वेदों को सत्य बताया गया, और वैदिक कर्म से ही क्या होने वाले हैं, वैदिक कर्म से ही मोक्ष मिलने वाला है, इस बारे में यहां पर चर्चा की गई है।
मोक्ष कैसे मिलेगा? वैदिक कर्म, वेदों, वेदों को सत्य बोला गया और वैदिक कर्म से ही क्या होने वाली है? मोक्ष मिलने वाली है। इस बारे में बात किया गया है। यहां पर ब्रह्म को खोजा गया है, ब्रह्म को, और सभी प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयत्न किया गया, संसार क्या है वगैरह वगैरह। और ब्रह्म के बारे में बताया गया कि ब्रह्म और आत्मा ये दोनों के बारे में बतलाया गया कि ये दोनों ही क्या हैं, ये दोनों ही शाश्वत हैं, ये कभी नष्ट नहीं हो सकते। ये कौन कैसे हैं? ये शाश्वत हैं। इस बात को लेकर के यहां पर चर्चा की गई है। वेदों के अंतिम ज्ञान का संकलन है उत्तर mimansha, और चूंकि ये वेदों के सभी ज्ञान को लेता है, वेदों के कर्मों को लेता है, कर्मकांड को लेता है, इसलिए हम इसे वेदांत भी कहते हैं। क्यों कहते हैं वेदांत? क्योंकि ये वेदों का, वेदों के अंतिम सत्य तक, अंतिम ज्ञान को, अंतिम ज्ञान तक को अपने में संजो के रखा हुआ है, निचोड़ को, वेदों के निचोड़ को अपने में रखा हुआ है, इसलिए हम इसे कहते हैं क्या? वेदांत कहते हैं। क्लियर है बात? मेरे ख्याल से ये इतना ही केवल अभी जानिए, जानने को तो बहुत कुछ है, लेकिन यहां आपको अपूर्व का सिद्धांत जानना है, यहां आपको वेदों को अंतिम सत्य के रूप में, अंतिम ज्ञान के रूप में जानना है, यहां आपको ब्रह्म और आत्मा के शाश्वत रूप को जानना है, यहां आपको कर्म फल, कर्म और कर्म फल को जानना है। यह कौन है? यह धर्म mimansha है, यह ब्रह्म mimansha है। यह जानने का प्रथम प्रयास है, यह जानने का द्वितीय प्रयास है। और जब यहां पर वेदों के बारे में ये बातें की गई, जब आत्मा परमात्मा के बारे में की बातें की गई, तो इसी वेदांत के अलग-अलग रूप हमें भविष्य में देखने को मिलेंगे। उनके बारे में मैं भक्तिवाद में अलग से पढ़ाऊंगा, परंतु अभी कुछ बातों को जान लो, वहां से भी प्रश्न जो है बनते हैं, वैसे तो भविष्य में पढ़ाऊंगा, बनेगा ही, लेकिन अभी मैं कुछ बातें आपको बता दूं कि जब भी इस ब्रह्म और आत्मा के बारे में प्रश्न आता है तो यहां से जो है बहुत सारे नए मतों का आगमन हो जाता है। ब्रह्म क्या है, आत्मा क्या है, क्या आत्मा और परमात्मा एक हो जाते हैं? श्री कृष्ण जी ने जैसा कहा था, आत्मा न मरती है न जन्म लेती है। ये क्या है? ये कर्म के अनुसार जो है कपड़े बदलते, कपड़े जैसे हम बदलते हैं वैसे ये शरीर बदलते रहती है। एक वक्त आता है जब कर्म फल शुद्ध हो जाता है और उस दौरान आत्मा परमात्मा में आके मिल जाती है, जिसे उन्होंने मोक्ष कहा था। ये आत्मा और परमात्मा का जो कॉन्सेप्ट है, इसको लेकर के आगे चल के एक महत्वपूर्ण आचार्य हुए आठवीं, सॉरी, आठवीं नौवीं सदी में, जिस, जिन्हें हम जानते हैं शंकराचार्य के नाम से। अद्वैतवाद वाली बात कही उन्होंने। उनके इस बात का खंडन करके द्वैतवाद, शुद्धाद्वैतवाद, विशिष्टाद्वैतवाद, बहुत सारे मत आए जिन्होंने आत्मा और ब्रह्म के सिद्धांत को अलग-अलग तरीके से बतलाया। तो यही ब्रह्म और आत्मा के शाश्वत होने को लेकर और एक होने या अलग होने को लेकर अलग-अलग मत बने, उन मतों के नाम जानते हैं। वो शंकराचार्य का वो बात आपको बिल्कुल पता होना चाहिए, अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही ब्रह्म हूं वाली बात जो है। तो यहां पर इनके नाम आपको याद रख लेने हैं। सबसे पहले देखिएगा क्या कहा गया, सबसे पहले हैं शंकराचार्य को जानते हैं। अलग अलग मतों में अद्वैतवाद, क्या याद रखना है आपको? अद्वैतवाद। अद्वैतवाद किनका है? यह है शंकराचार्य। अद्वैतवाद शंकराचार्य। हम पढ़ेंगे शंकराचार्य के बारे में पढ़ेंगे। शंकराचार्य का माया और मोह का कॉन्सेप्ट, सॉरी माया और ब्रह्म का कॉन्सेप्ट बहुत बेहतरीन है। इसके बारे में आपसे दर्शन शास्त्र में चर्चा करूंगा, क्या है माया क्या है ब्रह्म, हम चर्चा करेंगे बाद में। अभी खाली ये जान लो अद्वैतवाद के कौन थे, ये सूक्ष्म भेद के कारण अद्वैतवाद जन्म लिया शंकराचार्य। दूसरे में हम देखते हैं क्या, द्वैतवाद। और द्वैतवाद के लिए हम जानते हैं किन्हें, मध्वाचार्य को। मध्वाचार्य को, इनके बारे में भी हम डिटेल में पढ़ेंगे भविष्य में। इसके बाद हम देखते हैं द्वैताद्वैतवाद। द्वैताद्वैतवाद, और द्वैताद्वैतवाद के जो प्रतिपादक थे वे थे निम्बार्काचार्य। निम्बार्काचार्य। इसके पश्चात हम देखेंगे विशिष्टाद्वैतवाद को। विशिष्टाद्वैतवाद, विशिष्टाद्वैतवाद, इसके प्रतिपादक हुए रामानुजाचार्य। रामानुजाचार्य। एक एक करके हम बाद में पूरे डिटेल में देखते रहेंगे, ठीक है। चलो, विशिष्टाद्वैतवाद रामानुजाचार्य। इसके बाद हम देखते हैं शुद्धाद्वैतवाद, और ये हमारे यहीं के हैं शुद्धाद्वैतवाद। शुद्धाद्वैतवाद के प्रतिपादक कौन थे? इनके प्रतिपादक थे महाप्रभु वल्लभाचार्य। वल्लभाचार्य जिनका जन्म यही रायपुर के किनारे हुआ था, है ना। तो <clears throat> शुद्धाद्वैतवाद वल्लभाचार्य, बस ये हमको देखना। अच्छा, एक और देख लो, अचिन्य भेदाभेदवाद। भेदा भेदवाद, अचिन्य भेदाभेदवाद, जिसके प्रतिपादक होंगे चैतन्य महाप्रभु। चैतन्य महाप्रभु, ठीक। देखो ये इतने अभी याद कर लो, भविष्य में इनको पूरे डिटेल में हम देखेंगे। क्या क्या देखे हमने? अद्वैतवाद शंकराचार्य हमने देखा, द्वैतवाद मध्वाचार्य हमने देखा, द्वैताद्वैतवाद निम्बार्काचार्य, विशिष्टाद्वैतवाद के रूप में हमने देखा रामानुजाचार्य को, शुद्धाद्वैतवाद के रूप में हमने देखा वल्लभाचार्य को, अचिन्य भेदाभेदवाद के रूप में हमने देखा चैतन्य महाप्रभु को। इनसे माया, मोह, ब्रह्म के बारे में बहुत कुछ जानकारी जो है बाद में हम आगे डिस्कस करेंगे। ये पूरा पोर्शन मैं आपको डिस्कस करूंगा आगे चल के, जब मैं आपको मिडावल हिस्ट्री पढ़ाऊंगा, ठीक है। जब मैं आपको बताऊंगा आ, किस प्रकार से भारत में भक्ति और सूफी आंदोलन का जन्म हुआ उसके बारे में, तब हम इस पर ज्यादा डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये जो छह हुए जिन्हें हम कहते हैं क्या, ये जो छह किस पर आधारित हैं? ये छह के छह आधारित हैं आस्तिक दर्शन है, ये आस्तिक, जिसमें से ये पूर्व mimansha अनिश्वरवादी है। ये क्या है? ये अनिश्वरवादी है। अनिश्वरवादी बिल्कुल याद रखना, अनिश्वरवादी, ठीक है, बिल्कुल याद रखना इस बात को, अनिश्वरवादी है ये। और वैसे ही पहला shankhya दर्शन भी अनिश्वरवादी है, बाकी सब ठीक। ठीक है दोस्तों, इसके बाद नास्तिक दर्शन की ओर हम आगे बढ़ते हैं। और नास्तिक दर्शन में jaindharma और baudhdharma है ना, ये दोनों मतों की व्याख्या मैं पहले कर चुका हूं, तो ये दोनों नास्तिक दर्शन आप नोट बस कर लो और आपको पता है कि उसमें क्या कुछ पूछा गया था। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं, आगे हम बढ़ते हैं। अब देखेंगे हम लोग चार्वाक, तीसरे नास्तिक दर्शन के रूप में हम देखेंगे चार्वाक को। टॉपिक डालिएगा नास्तिक दर्शन। नास्तिक दर्शन के पहला दूसरा हम लोग चर्चा कर चुके हैं, आज हम चर्चा करेंगे चार्वाक। यहां से प्रश्न जो है बिल्कुल बनते हैं। चारु है जिसका वाक, अर्थात जिसके वाक्य सुनने में कर्णप्रिय हो, चारु हो, रुचिकर हो, वही क्या है, चार्वाक है। जिसके वाक्य सुनने में रुचिकर हो वही क्या है, चार्वाक है। देखिए, इसके संस्थापक के रूप में बृहस्पति को जाना जाता है। संस्थापक कौन हुए इसके? संस्थापक हुए थे बृहस्पति। बृहस्पति को इसके संस्थापक के रूप में जाना जाता है। कब हुए थे, कौन हुए थे, नहीं पता। बृहस्पति के रूप में संस्थापक को जाना जाता है और मुख्य रूप से इसके प्रवर्तक हुए थे फिर चार्वाक। चार्वाक इसके क्या हैं, मुख्य प्रवर्तक के रूप में जाने जाते हैं। अगर आपको संस्थापक में बृहस्पति ऑप्शन में ना रहे, चार्वाक रहे, वो चार्वाक ही आपको डाल देना है। ठीक है, एक चीज। दूसरा, इसके इसके प्रचार प्रसार में अग्रदूत के रूप में आपको एक और नाम याद रखना है। सबसे ज्यादा प्रचार प्रसार के रूप में आपको ध्यान में रखना है क्या, अजीत, अजीत केशकंबली। इनका नाम आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। सबसे इनके प्रचार प्रसार में अग्रदूत कौन थे, अजीत केशकंबली थे। ये बात आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है। ये एक ऐसा दर्शन है, तो ये एक ऐसा दर्शन है जो कि ईश्वर की सत्ता पर विश्वास नहीं रखता। ये एक ऐसा दर्शन है जो कि वेदों की प्रामाण्यता पर विश्वास नहीं रखता। यह एक नास्तिक दर्शन है। तो कैसा दर्शन है ये? ये वो दर्शन है जो इस बात पर विश्वास रखता है कि जो संसार में दिखता है केवल वो सत्य है, जो नहीं दिखता है उसके पीछे मत भागो। जो दिखता ही नहीं है, जो है ही, जो है ही नहीं, वो दिखता नहीं है और उसके पीछे मत भागो। ऐसी चीजों के बारे में बात करता है चार्वाक। लोगों के द्वारा, लोगों से प्राप्त ज्ञान से ये बना है, इसीलिए इसे लोकायत भी कहा जाता है। क्या कहते हैं इसे? इसे लोकायत दर्शन भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो दर्शन है, इसकी जो व्याख्यानें हैं, इसके जो डॉक्ट्राइन्स हैं, जो सिद्धांत हैं, वो किसी मोक्ष को लेकर के, जो इंद्रियातीत चीजों को जान करके प्राप्त करके, इन सब बातों पर नहीं है। ये ये किस पर प्राप्त है? जो लोगों के बीच से ज्ञान मिला, लोग जैसे जीते हैं, जैसे रहते हैं, वास्तव में जो कुछ नहीं मानता, जो कुछ भी नहीं मानता, वो चार्वाक को मानता है, ये आप समझ सकते हो। इनके अनुसार साधारण रूप से ही मनुष्य को जीवन जीना चाहिए। ये मनुष्य जीवन के चार्वाक के सिद्धांत में सबसे महत्वपूर्ण है। ये जो है ना, सुखवाद पर विश्वास रखता है। किस पर? सुखवाद पर। जो अच्छा, ये चार्वाक वही है जिसको देख करके, जिसका नाम सुन करके आपको याद आना चाहिए क्या, जब तक जियो सुख से जियो, उधार लेके घी पियो, ऐसी बातें थी इनकी। क्या कहा मैंने? जब तक जियो सुख से जियो, उधार लेके घी पियो, ऐसे बात पर विश्वास रखते थे कौन? चार्वाक। इनको कोई मतलब नहीं था जीवन के बाद की चीजें, ये जो है स्वर्ग क्या है, मृत्यु क्या है, आ, नर्क क्या होता है, फिर जाने के बाद में मोक्ष का क्या मतलब है, ऐसी किसी बात पर जो है ये यकीन नहीं रखते थे, बिल्कुल नहीं। जो है इस जीवन में है, तो जब जीवन में ही जो चीजें होनी है तो जीवन जीते तक जितना सुख आप प्राप्त कर सकते हैं कीजिए। क्यों अपने आप को मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से प्रताड़ित करना कि मरने के बाद मेरा भला हो जाए, ऐसा मत सोचो। चार्वाक कहते थे ऐसा बिल्कुल मत सोचो। क्या सोचो? जो अभी है तो अभी के सुखों को, भौतिक सुखों को, मानसिक सुखों को, शारीरिक सुखों को प्राप्त करो। यह है क्या इनके सुखवाद की थ्योरी, ठीक है। ये इसलिए इनको क्या कहा गया, ये अनात्मवाद है, इनको कोई मतलब नहीं है। क्या ये आत्मा क्या है, फिर आत्मा का क्या होगा, दोबारा जन्म, ये वो, ये सब कुछ नहीं मानते, ये पुनर्जन्म वगैरह कुछ नहीं मानते, पुनर्जन्म नहीं मानते, अनात्मवाद को मानते, अर्थात आत्मा नहीं है इस बात को मानते हैं। ऐसे हैं कौन? ये चार्वाक दर्शन वाले। ये देहात्मवाद को मानते हैं, देहात्मवाद को मानते। क्या है ये देहात्मवाद? तो इनके अनुसार जो पूरा का पूरा संसार है वो बना है किससे किससे मिलकर बना है? वो बना है पृथ्वी, जल, तेज और वायु। देखो इन्होंने आकाश को नहीं माना है, इन्होंने किसको से माना है? पृथ्वी, जल, तेज और वायु, इन चारों से मिलकर के बनी है क्या? इन चारों से मिलकर बनी है चेतन, और इस चैतन्य से बनता है क्या? आत्मा। तो जब ये चारों नष्ट होते हैं, आत्मा स्वयं ही नष्ट हो जाती है। हमारा शरीर पंच महाभूत से बना है हम बोलते हैं, और पांचवें के रूप में आकाश को देखते हैं। इनको आका, ये आकाश को नहीं मानते हैं, ये बिल्कुल ध्यान रखना, चार को मानते हैं। और इनका मानना है कि जैसे किसी विशेष परिस्थिति में एक special specific temperature and pressure में अगर आप अंगूर को सड़ाते हो, आप चावल को सड़ाते हो, ऐसे एक मद्य बनता है, उसमें अपने आप क्या बन जाता है, नशा आ जाता है। वैसे ही इन चारों को मिलाने से अपने आप उसमें चेतन आ जाती है, और चेतन आने से वही क्या है, आत्मा कहलाती है, जो कि स्वयं ही देह के खत्म होने पर, देहात्मवाद, देह के खत्म होने पर आत्मा भी स्वयं ही नष्ट हो जाती है।
अगर ये सब देह किससे बना है, इन चारों चीजों से मिलकर बना है, जिसमें अपने आप चेतन आया, ठीक है, जिसमें अपने आप चेतन आया, और अगर वो ये चारों चीज ही खत्म, देह खत्म, तो चेतन खत्म, आत्मा अपने आप खत्म। इस बारे में बतलाते हैं कौन, ये चार्वाक या कहना चाहिए जो सामान्य लोगों से प्राप्त विचार है, लोकायत है, ये इस बारे में बात करते हैं, ऐसे विचार रखते हैं कौन, चार्वाक दर्शन। ठीक है दोस्तों, तो बिल्कुल चार्वाक से जो है क्वेश्चन ज्यादा आते हैं, ये नास्तिक है, नास्तिकवाद है, और इसलिए इससे क्वेश्चन ज्यादा बनते हैं, तो बिल्कुल इसको बनाइए। हो सकता है कि आप जब ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन बनाएं तो आपको नए नए क्वेश्चन इससे संबंधित मिल सकते हैं, कुछ शब्द मिल सकते हैं, है ना। कई बार डेप्थ में उठा करके कोई PSC पूछ लेता है, तो आप बिल्कुल घबराना नहीं, वो क्वेश्चन मुझे भेजिए, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। लेकिन आप इतना ही जाने, इतना ही पढ़ें, यही आपके लिए अभी के लिए क्या है, ठीक रहेगा। ठीक है, इतना ही आपको देखना है, इससे ज्यादा जानने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद देखो, जैसे कि मैंने कहा कि मैं मध्यकाल में द्वैतवाद, अद्वैतवाद, विशिष्टाद्वैतवाद वाली बातें बताऊंगा, उसी दौरान मध्य से आधुनिक को जोड़ते हुए मैं आप लोग को बताऊंगा गांधी जी के सिद्धांत के बारे में, कौटिल्य के सप्तभंगी सिद्धांत के बारे में, और भीमराव अंबेडकर जी के सिद्धांतों के बारे में, गुरु घासीदास जी के सिद्धांतों के बारे में। ये सब भी भविष्य के विशेष दार्शनिक विचारक होंगे और इन दार्शनिकों के बारे में मैं मध्य और आधुनिक काल में समय समय पर आपसे चर्चा करूंगा, क्योंकि व्यवहारिक वेदांत किसका है, ऐसे इस प्रकार से भीमराव अंबेडकर जी के बारे में, विवेकानंद जी के बारे में प्रश्न जो है एग्जाम में आते हैं, लेकिन वो सब अभी मैं चर्चा नहीं करूंगा, वो सब कब चर्चा करेंगे, हम करेंगे मध्यकाल और आधुनिक काल में। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में अब हम लोग देखो पूरे के पूरे धार्मिक यात्रा हमने पूरी कर ली है 600 ईसा पूर्व से लेकर के 8वीं 9वीं शताब्दी तक। तो अब हम राजनीतिक यात्रा पर निकलने वाले हैं, तो एकदम अपना रथ घोड़ा हाथी घोड़ा सब बांध लो, और हमारा अगला टॉपिक होगा 600 ईसा पूर्व में राजनीतिक परिवर्तन। हम देखेंगे महाजनपद काल, कैसे मगध का उत्कर्ष हुआ, ये हम देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। Thank you class.